हेलो एवरीवन, ये है वीडियोस वर्ल्ड चैनल और आप देख रहे हैं verification problems of staad pro. Problem number eight. आप staad pro की हेल्प में जाने के बाद कंटेंट में जाएंगे तो वहाँ पे ब्रिटिश और अमेरिकन एग्जाम्पल्स हैं, कुछ वेरिफिकेशन एग्जाम्पल्स हैं, कुछ प्रॉब्लम्स हैं। तो वेरिफिकेशन एग्जाम्पल्स में हम प्रॉब्लम नंबर एट, सॉरी एट पे हम जाएंगे, जिसका नाम है unequal plane frame. Unequal plane frame यानी कि Unequal Plane फ्रेम है, उसके हॉरिजॉन्टल मेंबर पर एक लोड लगा हुआ है और हमें मैक्सिमम मोमेंट फाइंड आउट करना है। तो ऑब्जेक्टिव क्या है? To find out the maximum moment due to concentrated load on a horizontal member one by one bay. तो टेन आपका ये ट्वेंटी फीट का ये स्मॉल मेंबर है और जो लॉन्गेस्ट मेंबर है वर्टिकल वो है थर्टी फीट का और बीच में जो स्पेस है वो है आपका थर्टी फीट। तो स्टार्ट करते हैं, चलिए। और मैक्सिमम मोमेंट जो आ रही है सिक्सटी नाइन पॉइंट फोर्टी। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक चीज़ आपने देखी होगी कि जब भी मैं अभी लास्ट जितनी वीडियोस बनाई हैं उसमें जब रिजल्ट चेक करता हूँ तो उनकी यूनिट्स कुछ और आती हैं, और जबकि हमारे जो रिज़ल्ट इसमें गिवन है प्रॉब्लम कुछ और आते हैं और हमें कन्वर्ट करने पड़ते हैं। तो इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करते हैं, सबसे पहले staad pro को मैं क्लोज़ करता हूँ और उसके बाद मैं staad pro को दोबारा से ऑन करता हूँ और यहाँ पर हम जाएंगे फाइल में, फाइल में हम जाएंगे कॉन्फ़िगर और यहाँ पे जो हमने सेलेक्ट है मैट्रिक इसको कर देते हैं हम इंग्लिश, एक्सेप्ट। आप न्यू प्रोजेक्ट में जाते हैं तो देखिए ऑटोमेटिक फुट और किलो पाउंड हमारी सिलेक्ट है। तो ये है हमारी वेरिफिकेशन एग्जांपल एट। तो सबसे पहले मैं हर बार की तरह एक जॉइंट बनाता हूँ और ग्रिड को क्लोज कर देता हूँ। उस जॉइंट को मैं नोट कर्सर से सिलेक्ट करता हूँ और ट्रांसलेट रिपीट टूल पे क्लिक करके उसको साइड में कर लेता हूँ। उसके बाद हम ज़रा डिटेल देखते हैं फ्रेम की, शायद क्लोज हो गई है मुझसे गलती से, तो दोबारा से देखिए कैसे जाएंगे, हेल्प में जाएंगे, कंटेंट और यहाँ पे एग्जाम्पल ब्रिटिश वेरिफिकेशन नंबर एट। ठीक है, तो सबसे पहले हमने कौन सा जॉइंट बनाया है, हमने हमने एक यहाँ पे जॉइंट बनाया है। अच्छा देखो, मैं मॉडलिंग करने के काफ़ी तरीके होते हैं। मैं क्या करने वाला हूँ, देखिए यहाँ पर मैंने एक जॉइंट बनाया है जिसका ओरिजिन है ज़ीरो ज़ीरो। ठीक है, मैं क्या करूँगा, यहाँ पे एक मेंबर बनाऊँगा टेन फीट का, उसके बाद मैं एक मेंबर बनाऊंगा ट्वेंटी फीट का, उसके बाद थर्टी फीट, फिर थर्टी फीट। उसके बाद मैं इस मेंबर को डिलीट कर दूंगा और सपोर्ट लगा दूंगा यहाँ पे। इससे क्या होगा कि मेरा उसी एक्सिस पर स्ट्रक्चर बन जाएगा, नेगेटिव नहीं जाएगा। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले two step, first step ten feet और second step twenty feet, link, okay. Sorry sorry इसे वर्टिकल करना था हमें, कंट्रोल जेड से मैंने अंडो किया है। तो टू स्टेप, फर्स्ट है टेन फीट, सेकंड है ट्वेंटी फीट, लिंक, ओके। अब हमने इसको सिलेक्ट किया, ट्रांसलेट एक्स डायरेक्शन में थर्टी फीट, लिंक, इसको सिलेक्ट किया, ट्रांसलेट वाई डायरेक्शन में माइनस थर्टी फीट, डाउनवर्ड के लिए माइनस। अब हमने नॉर्मल कर्सर से इसको डिलीट कर दिया, फ्रंट व्यू में गए हम, ये इस तरह से बन गया है। अब सपोर्ट क्या है हमारी चेक कर लेते हैं। फिक्स सपोर्ट है तो सपोर्ट क्रिएट फिक्स, दोनों जॉइंट्स पे फिक्स सपोर्ट है। उसके बाद देखते हैं लोड, एक लगा हुआ है थर्टी किप्स का लोड, ठीक है, और वो कहाँ पे लगा हुआ है, टेन फीट के बाद। ये जो मेंबर है आपका, इसके यहाँ से टेन फीट पे हमारा ये लगा हुआ है, ठीक है। तो लोड एंड डेफिनेशन ऐड करते हैं, डेड लोड, डेड लोड पे क्लिक करके ऐड करते हैं एक मेंबर लोड पे कॉन्सेंट्रेटेड फोर्स जो है हमारा माइनस थर्टी फीट, और डी वन पूछ रहा है कहाँ पे लग रहा है, तो टेन फीट पे लग रहा है। इसको हम इस पर अप्लाई कर देते हैं, ये लग गया। इसके बाद हैं हमारी properties, E and I same for all. इन्होंने जो लिया है डाटा में से, इन्होंने एस टी टेबल में से W section twelve by twenty six लिया है, ट्वेल्व बाई ट्वेंटी सिक्स यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो लेते हैं section database property, section database British ले लेते हैं, ठीक है। ब्रिटिश में इन्होंने लिया है डब्ल्यू सेक्शन जो इसमें नहीं है, अमेरिकन में देखते हैं, अमेरिकन में भी नहीं है, इंडिया में भी नहीं है, इंडिया में है डब्ल्यू, और डब्ल्यू में कौन सा लिया है इन्होंने। अच्छा, आप कोई सा भी सेक्शन ले लीजिए क्योंकि हमने सेल्फ वेट तो लगाया नहीं है, तो रिज़ल्ट तो चेंज नहीं होनी चाहिए। एनालाइज कर देते हैं, डन। पोस्ट प्रोसेसिंग में जाते हैं, डिफ्लेक्शन को हटाते हैं, बेंडिंग मोमेंट को एक्टिवेट करते हैं, डायग्राम को थोड़ा इन्हेंस करते हैं, result, view value, beam, maximum, mid और एंड पे मोमेंट चेक करते हैं। यह आ गई। प्रॉब्लम के अकॉर्डिंग हमारी जो मोमेंट आ रही है sixty nine, sixty nine and इसकी किप्स फीट और मैक्सिमम मोमेंट, और हमारे यहाँ पे मैक्सिमम मोमेंट कितनी आ रही है eight three one three nine zero kips per inch, okay per inch आ रही है, ठीक है। तो हम चाहते हैं जो हमारे रिज़ल्ट हैं उनकी यूनिट अलग हो, तो वैसे हम डबल क्लिक करके अगर देखते हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे जो आता है हमारा किप्स पर इंच ही आ रही है हमारी बेंडिंग मोमेंट। यूनिट चेंज अगर हम यहाँ से करते हैं, यूनिट तो हमारी चेंज है, तो कन्वर्ट ही कर लेते हैं। टूल्स में जाएंगे, यूनिट कन्वर्टर, हमें चाहिए मोमेंट। मोमेंट हमारी इनपुट जो आ रहा है वो आ रहा है इंच किप्स में, और हमें चाहिए फीट किप्स में, सॉरी हमें फीट किप्स में चाहिए, और आ रहा है हमारा फीट इंचेस में, और कितना आ रहा है 69.40। तो 69.40 यानी कि eight thirty two, 832 हमारा आंसर आना चाहिए। तो अगर हम यहाँ पे देखें eight thirty two, eight thirty one तो आ रहा है, लेकिन उससे ज़्यादा nine eighty nine point four one six आ रहा है, और उससे भी ज़्यादा यहाँ पे मैक्सिमम मोमेंट आ रहा है। अगर हम इस मेंबर की बात करें तो मैक्सिमम मोमेंट आ रहा है 831 जो करेक्ट है। इस बीम की बात करें तो इसमें भी आ रहा है हमारा मैक्सिमम मोमेंट आ रहा है 789, और अगर हम बीच वाले की बात करें तो इसमें मैक्सिमम आ रहा है हमारा 1582 और 831 आ रहा है हमारा। अब ये कौन सी मोमेंट की बात कर रहा है? To find the maximum moment due to concentrated load on horizontal, on the horizontal member, on the horizontal member. एक बार लोड चेक कर लेते हैं। लोड कितना लगाया इन्होंने, 30 kips, 10 feet, 20 feet, 30 और 20। डायमेंशंस भी चेक कर लेते हैं, 20 फीट, 30 फीट, 30 फीट, और लोड 30 किप्स सही जगह लग रहा है, ठीक है। और हमारा बेंडिंग मोमेंट जो आ रहा है वो भी ठीक आ रहा है।
ओके, हमारी जो मैक्सिमम मोमेंट आ रही है वो फिफ्टीन हंड्रेड समथिंग आ रही है, यानी कि इस प्रॉब्लम में हमारे मिस्टेक है। अगर अब आप बोलोगे कि मैं कुछ देर के लिए वीडियो पॉज करता हूँ, फिर कहाँ जाता हूँ, क्या होता है ये, और ऐसे कैसे हो सकता है कि इसमें मैनुअल में रॉन्ग हो। दरअसल इस बुक में हम ये फाइंड करते हैं प्रॉब्लम, कुछ मैनुअली सॉल्व करके देखते हैं और तीन चार बार स्टैंड में बना के हम प्रैक्टिस करते हैं, तब जाके पता चलता है कि हमारे इस मैनुअल में ही प्रॉब्लम है। दरअसल ये जो 69.4 आ रहा है ये मिनिमम मैक्सिमम नहीं है, मैक्सिमम 1504 किप्स पर इंच ही है हमारा आंसर। तो आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you.